आज हम सीखेंगे कि सभी एसिड में, सभी अम्लों में क्या समान होता है। अगर हम देखें एग्जाम के लिहाज से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की कैटेगरी में आता है। जनरल नॉलेज के हिसाब से तो ज़बरदस्त है। अम्ल वह पदार्थ है जो जल में विलय होने पर वियोजित होकर हाइड्रोजन आयन बनाता है। हाइड्रोजन आयन यानी H plus बनाता है, को उत्पन्न करता है। जैसा कि आपने हाइड्रोजन के बारे में देखा होगा कि भाई जो हाइड्रोजन है, अगर हम हाइड्रोजन का, चलिए मैं यहाँ पर एक इस तरह से आपको शो करता हूँ। यहाँ पर हाइड्रोजन का ये न्यूक्लियस है मान लो, और न्यूक्लियस के अंदर ये प्रोटॉन है और ये हमारे पास न्यूट्रॉन है। तो ये जो हाइड्रोजन यहाँ पर लिया गया है, ये हाइड्रोजन प्रोटॉन इसमें वन है, न्यूट्रॉन इसमें जीरो अंडा है। और बाहर यहाँ पर इसके जो ये सेल होती हैं के एल एम, इस सेल में से पहले वाले में एक इलेक्ट्रॉन है, ये रहा, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं? नेगेटिव। और हमारे पास जो प्रोटॉन होते हैं वो कैसे होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। यानी इस हाइड्रोजन के पास एक प्रोटॉन था जो कि पॉजिटिव है और एक इलेक्ट्रॉन था जो कि नेगेटिव है। अब देखिए जब इसने, हमने इसको वाटर में घोला, ठीक है, जब हम वाटर में इसको डाल रहे हैं तो ये आयन बन गया, यानी एक इलेक्ट्रॉन इसने छोड़ दिया और एक इलेक्ट्रॉन वो किसी और के साथ कंबाइन हो गया है, तो एक इलेक्ट्रॉन इसने लॉस कर दिया। एक इलेक्ट्रॉन छोड़ने के कारण अब इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं? शून्य हो गए। प्रोटॉन कितना है? एक। इलेक्ट्रॉन अब इसके पास कितने? जीरो। तो ये क्या कहलाएगा? H plus. बात समझे? तो इसे हम क्या कहते हैं? हाइड्रोजन आयन कहते हैं। तो ये जो हाइड्रोजन आयन जितने ज़्यादा कोई एसिड उत्पन्न करता है उतने ही ज़्यादा इसमें हम इसे स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड हम ले लेते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को जब हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड को जलीय विलयन में वियोजित करते हैं तो हाइड्रोजन आयन बनते हैं। ये हमारे पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और जब हमने इसको इसमें वियोजित करा तो इसमें क्या हुआ कि यहाँ पर हमारे पास एरो है इस तरह से। तो ये जल में देखिए H plus और Cl minus, यानी कि H plus का मतलब ये हाइड्रोजन आयन बना रहा है। तो सभी अम्लों में एक समान बात है कि वो हाइड्रोजन आयन को उत्पन्न करते हैं जब जल में विलय किया जाता है। बात समझे? लेकिन हाइड्रोजन युक्त कुछ यौगिक होते हैं, जैसे कि ग्लूकोज आपके पास है, ग्लूकोज का फॉर्मूला आपको रटा होगा, जैसे कि सी सिक्स एच ट्वेल्व और फिर उसके बाद हमारे पास होता है ओ सिक्स। ये हाइड्रोजन का फॉर, इसका ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है हमारे पास। या अल्कोहल है, वो व्यवहार नहीं करते हैं क्योंकि वो जल में वियोजित नहीं होते हैं और हाइड्रोजन आयन को उत्पन्न नहीं कर सकते हैं। तो हमने ये भी पढ़ा ग्लूकोज और अल्कोहल को हम इस कैटेगरी में नहीं रखेंगे। लेकिन फिर भी हमने ये देखा कि मोस्टली अधिकतर जितने भी एसिड हैं वो क्या करते हैं, जल में विलय होने पर वियोजित होकर हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं। बात करते हैं हम प्रबल एसिड क्या होंगे। हमने एक सिंपल डेफिनेशन भी पढ़ी थी कि भाई स्ट्रॉन्ग एसिड वो होंगे जिसे हम मिनरल एसिड कहते हैं, जो खनिज खनिज अम्ल होते हैं।
जिन्हें हम लेबोरेटरी में या फैक्ट्री में बनाते हैं। तो अम्ल में जो जल में पूर्ण रूप से आयनित होता है, यानी जिसमें एच एच प्लस ज़्यादा बनते हैं, वो क्या होता है? प्रबल अम्ल होता है। जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक जो है जल में पूर्ण रूप से आयनित होता है, इसलिए यह एक प्रबल अम्ल है। नाइट्रिक एसिड भी प्रबल अम्ल है क्योंकि वो जल में पूर्णतः आयनित होकर हाइड्रोजन आयन की एक बड़ी मात्रा उत्पन्न करते हैं। तो आपने अगर कोई एसिड ज़्यादा H प्लस एच प्लस बना रहा है तो वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। और वीक एसिड कौन सा होगा? जो जल में आंशिक रूप से आयनित होता है, यानी कि H प्लस कम बनाता है, उसे हम दुर्बल एसिड कहते हैं। जैसे कि आपके पास है एसिडिक एसिटिक अम्ल है और आंशिक रूप से आयनित होकर हाइड्रोजन आयन की केवल थोड़ी सी मात्रा उत्पन्न करता है। तो यहाँ पर हमने एसिटिक एसिड लिखा है, C H three C double O H ये लिखा हुआ है और ये एसिटिक आयन यहाँ पर बना रहा है और H प्लस हाइड्रोजन आयन काफ़ी कम बना रहा है। तो यहीं पर हम अगला देख लेते हैं कि भाई कहाँ कहाँ किस किस उद्योग में एसिड का यूज किया, उपयोग किया जाता है, जो खनिज एसिड होते हैं उनका प्रयोग करते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड को उर्वरक जैसे आपके पास अमोनिया होता है, पेंट होता है, ये प्लास्टिक होता है, इनमें यूज करते हैं। नाइट्रिक एसिड होता है जैसे कि अमोनियम सल्फेट है, इससे बम बारूद सारे के सारे इसी से बनते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को हम स्टील की वस्तुओं से ऑक्साइड फिल्म हटाने के लिए या बॉयलर के भीतर जो पपड़ी जंग सा जम जाता है उसे हटाने के लिए प्रयोग में लाते हैं। तो इस तरह से हमने सीखा कि एसिड क्या है, सभी एसिड में मेन चीज़ क्या होती है और एसिड का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नाम मेरा भास्कर, चैनल का नाम है भास्कर सर।